Hello friends, data structure सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले array and pointers, और ये भी देखेंगे कि रन टाइम पे हम लोग हीप में मेमोरी कैसे एलोकेट करवाते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, प्रोग्राम के साथ ही इसको हम लोग समझेंगे, क्योंकि ऐसे समझना हल्का सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक फाइल बना लेते हैं और साथ में दोनों काम करेंगे। तो यहाँ पे जो फाइल नेम होगा pointer कर लेते हैं, dot C P P enter. सबसे पहले यहाँ पे जल्दी से हेडर फाइल ले लेते हैं। तो hash include I O stream using namespace standard main method, तो int main curly bracket enter. अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक वेरिएबल लेते हैं इंट ए और इनिशियल वैल्यू रखते हैं 10, ओके। और यहाँ पे एक दूसरा वेरिएबल लेते हैं इंट पी टी आर, जो कि वेरिएबल ही है, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक सिंबल यूज कर लेते हैं एस्ट्रिक सिंबल, ओके। अब यहाँ पे देखिए, जब इसको हम लोग कंपाइल एंड रन करेंगे इस प्रोग्राम को, तो एक मेमोरी ब्लॉक हमें मिलेगा ए के लिए, जो कि इन टाइप का है, और ये 2 बाइट मेमोरी कंज्यूम करेगा। और मैंने आपको बताया था कि एक मेमोरी के पास data होता है और उसका एक एड्रेस होता है, ओके। लेकिन यदि यहाँ पे आप देखोगे तो हमने दूसरा वेरिएबल लिया हुआ है pointer, ये भी इन टाइप का है, इसे भी यहाँ पे 2 बाइट की मेमोरी मिलेगी। अभी ये वैल्यूज में आप नहीं जाइएगा, फिलहाल ये मान के चलिए कि ये pointer वेरिएबल है जिसको 2 बाइट की मेमोरी मिलेगी, या फिर 4 बाइट बोल सकते हो आज के कंपाइलर के अनुसार। तो यहाँ पे इसको 4 बाइट, इसको 4 बाइट, तो यहाँ तो, तो समझ में आती चीजें। लेकिन इस pointer वेरिएबल का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इसका अपना कुछ नहीं है, मतलब अपना कोई भी यहाँ पे data नहीं है इस pointer वेरिएबल में। pointer वेरिएबल हमेशा दूसरे के मेमोरी एड्रेस को कंटेन करता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि यहाँ पे हम लोग लेते हैं P T R equals to address of A, इसका मतलब इस pointer वेरिएबल में, मतलब इस मेमोरी ब्लॉक में जो ए का एड्रेस होगा, एड्रेस यहाँ पे हेक्साडेसिमल के फॉर्म में होता है, तो हेक्साडेसिमल कुछ भी हो सकता है, बस आप ये मान के चलिए कि ये एक एड्रेस है। तो जो आपका pointer वेरिएबल होता है वो एड्रेस को कंटेन करता है किसी दूसरे वेरिएबल का, ठीक है। तो यदि यहाँ पे Pointer equals to address of A लोगे तो ए का जो एड्रेस होगा वो स्टोर हो जाएगा आपका pointer वेरिएबल में। लेकिन उससे पहले यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसको कमेंट कर लेते हैं कंट्रोल शिफ्ट सी, और यहाँ पे हम लोग प्रिंट करवा लेते हैं सी आउट, और यहाँ पे कर लेते हैं एड्रेस ऑफ ए। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ए का एड्रेस क्या है, तो इसको यहाँ पे कंपाइल एंड रन कर लेते हैं। तो यहाँ पे यदि आप देखोगे तो ये आपका एड्रेस है ए का, और इस एड्रेस में जो data है वो क्या है, टेन। तो यहाँ पे जब हम लोग एक pointer वेरिएबल लेंगे तो इस pointer वेरिएबल में हमारा ए का एड्रेस स्टोर हो जाएगा। तो यहाँ पे यदि आप प्रिंट कराओगे pointer की वैल्यू, तो यहाँ पे क्या होनी चाहिए, पी टी आर। अभी यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है। अभी यहाँ पे वैल्यू स्टोर करवा रहे हैं, तो यहाँ पे सेव किया, बिल्ड एंड रन किया। तो यहाँ पे देखिए, जैसे ई एन डी एल लेना था, कोई नहीं, फिर से कर लेते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं ई एन डी एल, तभी हमें डिफरेंस पता चलेगा। तो यहाँ पे सेव किया, बिल्ड एंड रन किया। अब देखिए यहाँ पे भी सेम वैल्यू, यहाँ पे भी सेम वैल्यू, मतलब ये जो है वो ए का एड्रेस है, ये भी ए का एड्रेस है, लेकिन इसको हमने स्टोर करवा दिया है pointer वेरिएबल में। तो ये जो एड्रेस हो गया वो हो गया pointer वेरिएबल का एक्चुअल में वैल्यू। तो यहाँ पे pointer वेरिएबल का एक्चुअल वैल्यू हो गया आपका, जो आपका यहाँ पे ए का एड्रेस है। ओके, अब इस pointer वेरिएबल का वैल्यू हो गया ये, लेकिन इस pointer वेरिएबल का भी अपना कुछ एड्रेस होगा। अब इसे कैसे प्रिंट करवा सकते हैं, तो इसे प्रिंट करवाने के लिए यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, इसी को कॉपी किया, यहाँ पे कर लेते हैं ई एन डी एल, यहाँ पे कंट्रोल we, और pointer के जगह पे ले लेते हैं हम लोग एड्रेस ऑफ pointer. इसको सेव किया, एग्जिट, और ये कंपाइल एंड रन। अब देखिए यहाँ पे ये जो है ए का एड्रेस, ये जो है ये भी ए का एड्रेस, लेकिन ये एक्चुअल वैल्यू हो गया आपका pointer का, क्योंकि pointer जो है वो मेमोरी एड्रेस कंटेन करता है किसी दूसरे वेरिएबल का। तो pointer की भी वैल्यू यहाँ पे होगी हमारी ये वाली, और जो pointer का अपना वैल्यू है एड्रेस की वो हो गया ये। ओके, तो ये pointer का data हो गया और ये pointer का एड्रेस हो गया। जो ए इक्वल्स टू टेन है ये ए का data हो गया, और ए का जो एड्रेस हो गया वो हो गया आपका ये वाला। ओके, तो ये आपका हो जाता है pointer. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो यहाँ पे हम लोग ए को प्रिंट करवा रहे हैं, यहीं पे हम लोग क्या करते हैं सी आउट, और यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं ए। ओके, यहाँ पे हमने ए का वैल्यू प्रिंट करवाया।
अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो हमने यहाँ पे pointer को प्रिंट करवाया इसी को यहाँ से कर लेते हैं कॉपी, कंट्रोल वी, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ले लेते हैं एस्ट्रिक पी। अब यहाँ पे आपको डिफरेंस पता चल जाएगा। ये हो गया आपका एड्रेस ऑफ ए, ये हो गया आपका data जो कि ए का है, ये हो गया आपका pointer वेरिएबल, ये हो गया आपका pointer का data, ठीक है, जो कि एड्रेस है किसका, ए का। इसका क्या मीनिंग हो गया, pointer का data हमने प्रिंट करवाया है। इसका मतलब क्या हो गया, देखिए इसका मतलब हो गया कि एस्ट्रिक पीटीआर के साथ आप एक्सेस कर रहे हो ए की वैल्यू को, तो ये एक्चुअल में हो गया आपका data ऑफ ए, ठीक है। जब आप एस्ट्रिक सिंबल यूज करते हो pointer के साथ तो ये एक्चुअल में एक data को प्रेजेंट कर रहा होता है और ये उस data को प्रेजेंट कर रहा होता है जिसको ये pointer पॉइंट कर रहा होता है। तो यहाँ पे ये pointer किसको पॉइंट कर रहा है, ए को, तो इसीलिए यहाँ पे data ऑफ ए प्रिंट हो जाएगा। और ये क्या है, एड्रेस ऑफ pointer, वेरिएबल भी कर सकते हैं। फाइन, ये सारा डिफरेंस आपको पता चल गया। इसको बिल्ड एंड रन कर लेते हैं, इसको एग्जिट किया और यहाँ पे कर लेते हैं बिल्ड एंड रन। अब देखिए यहाँ पे डिफरेंस आपको दिखेगा। ये फर्स्ट में है ए का एड्रेस, ए का data, ये pointer का data लेकिन ए का एड्रेस, ये ए का data लेकिन pointer के थ्रू हम लोग एक्सेस कर रहे हैं, ये एड्रेस ऑफ pointer. फाइन, तो ये सारा यहाँ पे आपका pointer का कॉन्सेप्ट हो जाता है। तो यहाँ पे ये हो जाता है आपका वन जीरो। फाइन, ये हेक्साडेसिमल के फॉर्म में होता है, तो उतना नहीं जाना आपको, फिलहाल ये जाना ये आपका एड्रेस है। अब देखिए जो मेन कॉन्सेप्ट है हमारा, अब हम लोग जो स्टडी करेंगे वो एक्चुअल में स्टडी करेंगे कि pointer का यूज हम लोग क्यों करते हैं। एड्रेस तो कंटेन करवाने के लिए करते ही हैं, लेकिन साथ ही में यहाँ पे इसका बहुत बड़ा रोल है। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सी आउट हमने यहाँ पे प्रिंट करवा रखा है जो कि ए का वैल्यू है, यहाँ पे भी S T P T R करवा रखा है जो कि ए का वैल्यू है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा pointer वेरिएबल है एस्ट्रिक सिंबल के साथ, यहाँ पे हम लोग स्टोर करवा देते हैं ट्वेंटी और यहाँ पे प्रिंट करवा देते हैं फिर से एस्ट्रिक पीटीआर, फाइन, बीच में ले लेते हैं ई एन डी एल, और यहीं पे हम लोग प्रिंट करवा लेते हैं ए का वैल्यू। अभी देखिएगा यहाँ पे आपको डिफरेंस पता चलेगा। इसको सेव किया, यहाँ पे एग्जिट, और ये हो गया आपका बिल्ड एंड रन। ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, यहाँ तक तो बात समझ में आती है। एड्रेस data ए का, ये आपका एड्रेस ए का, लेकिन कंटेन कर रहा है pointer वेरिएबल, तो ये pointer वेरिएबल का data हो गया, ये data हो गया ए का, लेकिन pointer वेरिएबल के थ्रू हम लोग एक्सेस कर रहे हैं। ये जो है pointer वेरिएबल का एड्रेस हो गया, और pointer वेरिएबल एड्रेस के बाद ये यहीं पे प्रिंट हो गया ट्वेंटी बाद में। वैसे यहाँ पे ई एन डी एल हम लोग ले सकते थे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। जो ट्वेंटी है ये वाला, ये ट्वेंटी आपका है ये वाला जो हमने यहाँ पे pointer में असाइन किया वैल्यू, और लास्ट में जो ए हमने प्रिंट करवाया है वो है ए की वैल्यू। अब ध्यान से देखिएगा, ए यहाँ पे ट्वेंटी है, लेकिन यहाँ पे ए क्या किया था हमने टेन, मतलब जो हमारा मेमोरी ब्लॉक था जिसमें टेन स्टोर थी, अब वो चेंज होके क्या हो गई ट्वेंटी, जो हमने यहाँ पे pointer वेरिएबल को असाइन किया है। तो यही यहाँ पे एडवांटेज हो जाता है कि आप data को मैनिपुलेट कर सकते हो बाय यूजिंग pointer. तो यहाँ पे जो आपका ए का data था उसको आपने चेंज कर लिया बाय यूजिंग pointer, और pointer के थ्रू ही आप क्या करते हो, रन टाइम पे मेमोरी एलोकेट करवाते हो। तो यहाँ पे रन टाइम पे आप data को मैनिपुलेट कर सकते हो। अब देखिए ये हमारा हो जाता है बेसिक pointer का कॉन्सेप्ट। यहाँ पे आते हैं मेमोरी कॉन्सेप्ट में। मेमोरी कॉन्सेप्ट के लिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ये आप नोट कर लेना अच्छे से, अभी ये यूज में होने वाली है इसलिए सारी चीजें मैंने आपको बताया। यहाँ पे ए इक्वल्स टू टेन रखते हैं, ओके। यहाँ पे एक pointer वेरिएबल लेते हैं जो कि पीटीआर है, ओके। यहाँ पे रन टाइम पे मेमोरी एलोकेट करवाने से पहले फिर से यहाँ पे कर लेते हैं pointer equals to address of A, और यहाँ पे सी आउट pointer को प्रिंट करवा लेते हैं। अब देखिए ये है हमारा स्टैक। मैंने आपको बताया था कि मेमोरी में हमारे तीन सेक्शन होते हैं। मेमोरी मतलब रैम, प्राइमरी मेमोरी की बात कर रहा हूं। तो ये हो जाता हमारा कोड सेक्शन, ये स्टैक, ये हीप, ये सेक्शंस है।
रैम का। तो यहाँ पे जो कोड सेक्शन है ये हमारा लगा लीजिए इंस्ट्रक्शंस है, जो भी आपने मेन मेथड यूज किया हुआ है या फिर कोई फंक्शन यूज किया हुआ, तो उसको यहाँ पे ये इंस्ट्रक्शंस के फॉर्म में सारा ले लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको मान सकते हो कोड सेक्शन। मेन हमारा स्टार्ट होता है स्टैक से। जब इसको आप कंपाइल एंड रन करते हो तो यहाँ पे ए इक्वल्स टू टेन जो हमने लिया हुआ है उसको मेमोरी मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे जो हमने किया हुआ है pointer equals to address of A, मतलब एक वेरिएबल यहाँ पे pointer होगा। अभी इसकी बात नहीं कर रहा, ये जो यहाँ पे एरो वगैरह हमने बना रखा है तो इसको अभी यहाँ पे आप ध्यान नहीं दीजिएगा। तो यहाँ पे जब दूसरा वेरिएबल हमने बनाया pointer के नाम से, तो यहाँ पे एक pointer हो गया और इसी में हमने एड्रेस स्टोर करवाया है। तो अभी हमने देखा कुछ यहाँ पे हेक्साडेसिमल के फॉर्म में आ रहे थे, इसका मतलब ये pointer जो है, जो ए वाला एड्रेस है वो स्टोर करवा लिया। और यहाँ पे जो भी हम लोग चेंजेस करेंगे pointer में वो रिफ्लेक्ट होगा इस ब्लॉक में। तो ये सारा काम हमारा हो रहा है स्टैक में, अभी हमारा हीप में कुछ भी नहीं हो रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, हीप में काम करेंगे। देखिए सेम चीज को यहाँ पे मैं क्या किया, pointer वेरिएबल ही लिया, लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया, इस pointer में वैल्यू असाइन ना करके हमने यहाँ पे कर दिया न्यू इंट, ओके। और यहाँ पे आप चाहो तो ब्रैकेट ले सकते हो, कहीं कहीं पे होता है कहीं कहीं पे नहीं होता है। तो हमने कर लिया pointer न्यू इंट। इसका मतलब क्या हुआ कि हमने रन टाइम पे एक मेमोरी ब्लॉक क्रिएट किया हुआ है जो कि हमारा हीप में क्रिएट हुआ है। अभी यहाँ पे वैल्यू की बात नहीं कर रहा। फिर से देखिए यहाँ पे pointer equals to new int कहने का क्या मतलब है कि हमने रन टाइम पे एक मेमोरी ब्लॉक क्रिएट किया हीप में, ओके। अब यहाँ पे देखिए हम लोग क्या करते हैं, इस pointer में एस्ट्रिक सिंबल के साथ यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं ए, जो हमने यहाँ पे लिया हुआ है। आप चाहो तो इसे रिमूव कर सकते हो और यहाँ पे टेन को अलग से स्टोर करवा सकते हो। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने जो pointer वेरिएबल लिया है, ठीक है, ये एक नया मेमोरी ब्लॉक बनाया है, तो ये जो है वो इसको पॉइंट कर रहा है। इसका मतलब जो यहाँ पे हमने वैल्यू असाइन किया है ये इनडायरेक्टली या डायरेक्टली बोल सकते हो यहाँ पे स्टोर हो गया।
तो ये हो जाता है रन टाइम पे मेमोरी को एलोकेट करवाना। और देखा जाए ये जो pointer है ये एक्चुअल में एड्रेस कंटेन कर रहा होगा जो इसने नया मेमोरी ब्लॉक बनाया है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग एड्रेस ऑफ ए नहीं लिया हुआ है, ए का वैल्यू असाइन किया हुआ है pointer में, लेकिन यहाँ पे जो मेमोरी ब्लॉक हमारा बना है हीप में, आप ये मान के चलिए कि जो pointer जो है वो इसका एड्रेस कंटेन कर रहा होगा। तो इसका एड्रेस सपोज है ये, तो इसका एड्रेस यहाँ पे ये कंटेन कर रहा है। वैल्यू स्टोर करवानी है टेन, तो यहाँ पे हमने स्टोर करवा लिया। तो ये हो जाता है आपका रन टाइम Memory Allocation। अब जैसे यहाँ पे कोई टास्क परफॉर्म हुआ, सपोज यहाँ पे हम लोग प्रिंट करवा लिए एस टी को पी टी आर, फाइन, और सपोज यहाँ पे इसको सेव किया और यहाँ पे बिल्ड एंड रन किया, तो यहाँ पे हमें टेन शो हो गया। लेकिन जो हमारा मेमोरी ब्लॉक बना ये, और जब हमारा टास्क परफॉर्म हुआ तो टास्क परफॉर्म होने के बाद ये मेमोरी रिलीज नहीं होती है, इसे हमें फोर्सफुली रिलीज करवानी पड़ती है। तो फोर्सफुली रिलीज करवाने के लिए यहाँ पे आपको करना पड़ता है डिलीट कीवर्ड, और डिलीट कीवर्ड के साथ यहाँ पे जो आपका pointer वेरिएबल है तो पी टी आर, तब जाके वो डिलीट होगी वैल्यू, और डिलीट भी होगी लेकिन फिर भी एक इशू आएगा। वो क्या आएगा मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे इसको फिर से रन करते हैं, कंपाइल एंड रन। इसका कहने का क्या मतलब है कि यहाँ पे वैल्यू हमें प्रिंट हो चुका है और यहाँ पे हमने डिलीट भी कर दिया pointer. कहने का क्या मतलब है कि जो हमने मेमोरी ब्लॉक बनाया इसको हमने डिलीट कर दिया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे ये जो pointer है पॉइंट कर रहा होगा कि ऐसे मेमोरी ब्लॉक का जो कि एग्जिस्ट नहीं करता है, और इसी को हम लोग बोल देते हैं डैंगलिंग pointer. डैंगलिंग pointer एक ऐसा pointer जो कि ऐसे मेमोरी ब्लॉक को पॉइंट कर रहा है जो कि एग्जिस्ट करता ही नहीं है। तो इसीलिए इस चीज को हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस pointer में हम लोग असाइन कर देते हैं नल वैल्यू। तो अब क्या होगा, इस pointer की जो वैल्यू होगी वो नल होगी और ये पॉइंट नहीं कर रहा होगा। फाइन, तो ये अब कोई भी मेमोरी एड्रेस कंटेन नहीं करेगा। अब यहाँ पे जब ये प्रोग्राम रन कर जाएगा तो ये भी जो मेमोरी ब्लॉक मिले होंगे यहाँ पे, ये भी डिलीट हो जाएगा। कैसे? क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि बाय डिफॉल्ट हमारा होता है रिटर्न कीवर्ड, और आपको पता है कि जब भी हम लोग कुछ रिटर्न करवाते हैं तो रिटर्न करवाने के साथ ही आपका क्या होता है, जो आपका मेथड होता है वो भी आपका डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो मेन मेथड भी डिस्ट्रॉय हो गया, आपका रिटर्न कीवर्ड जीरो हो गया, मतलब जो भी हमारे यहाँ पे वेरिएबल्स हैं वो सारे डिस्ट्रॉय हो गए, तो आपका कंप्लीट टास्क परफॉर्म हो गया। तो यहाँ से ये भी हमारा डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पे सपोज आपने बहुत सारे वेरिएबल बनाए होंगे, कुछ स्टोर हो रहा होगा आपका स्टैक में, कुछ हो रहा होगा आपका हीप में। लेकिन सपोज यहाँ पे pointer वेरिएबल यूज नहीं करते, न्यू कीवर्ड यूज नहीं करते, तो उस केस में क्या होता, सारा काम हो रहा होता आपका स्टैक में। तो जब आप नंबर ऑफ टास्क परफॉर्म करने लगते हो स्टैक में, चूंकि स्टैक का साइज होता है फिक्स, तो यहाँ पे क्या होते हैं, मेमोरी ब्लॉक्स बनते रहते हैं। मैंने आपको बताया था स्टैक फ्रेम बनते रहते हैं, जहाँ पे आप वैल्यू को स्टोर करवाते रहते हो, जहाँ पे वेरिएबल्स को मेमोरी मिलते रहती है। तो जैसे जैसे मेमोरी मिलती है हमारा मेमोरी स्टैक क्रिएट होते रहता है, जिसको आप स्टैक फ्रेम बोलते हो, और वो डिस्ट्रॉय होते जाता है। लेकिन आपने कुछ ऐसे प्रोग्राम कर रखे हो जहाँ पे बहुत सारा कॉम्प्लेक्स data है और यहाँ पे स्टैक हमारा फुल हो गया है, तो यहाँ पे क्या होता है, मेमोरी का स्टैक ओवरफ्लो होता है। तो इसीलिए उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम लोग यूज कर लेते हैं हीप। जहाँ पे हमें जरूरत है हीप का, वहाँ पे हम लोग pointer वेरिएबल के थ्रू हीप में data स्टोर करवा लेते हैं। तो ये यहाँ पे हमारा था स्टैक ओवरफ्लो, और हीप में भी हमारा होता है कॉन्सेप्ट एक मेमोरी लीकेज। तो यहाँ पे इसीलिए हमने इस data को डिलीट किया था, जो हमने यहाँ पे मेमोरी ब्लॉक क्रिएट किया था। यदि आप डिलीट नहीं करते तो वहाँ पे मेमोरी का लीकेज होता है। ठीक है, अब यहाँ पे array वाला कॉन्सेप्ट देखते हैं। array वाला कॉन्सेप्ट क्या है, सपोज यहाँ पे, यहाँ पे आप ये भी दे सकते थे, कहीं कहीं भी आपको दिखेगा ब्रैकेट में। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक array बनाते हैं। तो array बनाने के लिए यहाँ पे ले लेते हैं स्क्वायर ब्रैकेट, और यहाँ पे टोटल हम लोग बनाते हैं फाइव मेमोरी ब्लॉक, फाइन, और ये हम लोग हटा देते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पे हम लोग सारे ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे। इसका कहने का क्या मतलब है कि हमारा एक मेमोरी ब्लॉक क्रिएट होगा, pointer वेरिएबल होगा जो, और ये pointer वेरिएबल पॉइंट कर रहा होगा हीप में फाइव मेमोरी ब्लॉक को, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, ये वैल्यू अभी हम लोग स्टोर करवाएंगे। अभी ये मान के चलो ये सारे ब्लैंक है। तो हमेशा जो pointer वेरिएबल पॉइंट कर रहा होता है array के, वो फर्स्ट वैल्यू को या फिर फर्स्ट इंडेक्स को पॉइंट कर रहा होता है। तो इसका जो भी एड्रेस होगा फर्स्ट वाले ब्लॉक का, क्योंकि यहाँ पे हर ब्लॉक का अपना कुछ ना कुछ एड्रेस है, तो फर्स्ट वाले ब्लॉक को ये पॉइंट कर रहा होगा। तो यहाँ पे यदि आप लूप चलाते हो for int i equals to zero, i less than, एक साइज ले लेते हैं array का, लेकिन यहाँ पे आप डायरेक्टली ले सकते हो फाइव, मतलब टोटल फाइव वैल्यू एंटर करवाने, नहीं तो आप चाहो तो एन का भी वैल्यू ले सकते थे और एन यहाँ पे पास कर सकते थे, जो हमने लास्ट वीडियो में किया हुआ था। तो यहाँ पे यदि आप ये लेते और यहाँ पे आप करवाते हो, देखिए यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें सीखने को मिलेगी। सी इन, और यहाँ पे हमने क्या किया, pointer वेरिएबल ऑफ आई, यदि ये हम लोग करते हैं और इसी को यहाँ पे कॉपी करके कंट्रोल we करते हैं और यहाँ पे कर लिया हमने सी आउट और इसी को हमने प्रिंट करवा दिया। अभी यहाँ पे हम लोग एस्ट्रिक नहीं ला रहे हैं, अभी उसको लाएंगे। और इसको सेव करके यदि यहाँ पे हम लोग बिल्ड एंड रन करते हैं और यहाँ पे हम लोग वैल्यू ले लेते हैं, डायरेक्टली हम लोग array का वैल्यू ले रहे हैं, तो 10, 20, 30, 40, 50, मतलब ये जो आप data स्टोर करवा रहे हो, कहाँ पे स्टोर करवा रहे हो, सारा data स्टोर हो रहा है आपका हीप में, ठीक है, क्योंकि ये pointer पॉइंट कर रहा है सबको। तो यहाँ पे pointer वेरिएबल के थ्रू आपने क्या किया, हीप में मेमोरी को एलोकेट करवाया और यहीं पे आप data को स्टोर करवा रहे हो। तो यहाँ पे यदि आप वैल्यू को एंटर करवा के यदि यहाँ पे रन करवाते हो तो देख सकते हो यहाँ पे आपको सारे वैल्यू मिल जाती है। तो ये एक तरीका है आपका रन टाइम पे मेमोरी को एलोकेट करवाने का array के केस में। अब यहाँ पे हमने एस्ट्रिक वाला सिंबल यूज नहीं किया। C++ आपको ये फैसिलिटी देता है कि आप एस्ट्रिक सिंबल यूज करो या नहीं भी यूज करो, आपका काम चल जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो आप डिक्लेयर किए हो एस्ट्रिक पीटीआर, यहाँ पे आपको न्यू कीवर्ड के थ्रू मेमोरी ब्लॉक क्रिएट करना है। यहाँ पे आप नॉर्मल वे में यूज कर सकते हो, लेकिन आप चाहते हो एस्ट्रिक सिंबल को यूज करना तो यहाँ पे आप बाहर से एस्ट्रिक लगा सकते हो और यहाँ पे ब्रैकेट में बंद करके इसको कर सकते हो पी प्लस आई। इससे क्या होगा, जीरो वाले केस में pointer ऑफ जीरो, वन के केस में pointer प्लस वन तो वन ऐड हो जाएगा, टू के केस में pointer प्लस टू तो टू ऐड हो जाएगा। तो इस तरह वो नेक्स्ट हमारे सेल में data को ऐड करता रहेगा और यहाँ पे उसी तरह आप प्रिंट करवा सकते हो। तो यहाँ पे भी एस्ट्रिक और यहाँ पे pointer पी प्लस आई। तो ये आपका दूसरा तरीका है data को हैंडल करने का। तो इससे यदि आपको डिफिकल्टी लगती है तो आप नॉर्मल वे यूज कर सकते हो। तो इसको सेव करके कंपाइल रन कर लेते हैं। तो यहाँ पे बिल्ड एंड रन किया, यहाँ पे 10, 20, 30, 40, 50, तो यहाँ पे 10, 20, 30, 40 प्रिंट हो गया वैल्यू। आप चाहो तो यहाँ पे स्पेस ले सकते हो। तो अभी यहाँ पे ये हमारा टास्क परफॉर्म हो गया, हमें प्रिंट करवाना था, प्रिंट करवा चुके हैं। कुछ और टास्क परफॉर्म करना आप कर सकते हो। लेकिन जब यहाँ पे हमारा टास्क परफॉर्म हुआ तो ये मेमोरी रिलीज नहीं हुई है। मेमोरी रिलीज करवाने के लिए मैंने क्या बोला आपको, डिलीट कीवर्ड लेना है, नहीं तो मेमोरी का लीकेज होगा। तो डिलीट कीवर्ड, चूंकि array है तो स्क्वायर ब्रैकेट लेना है आपको, और यहाँ पे आपको लेना है pointer वेरिएबल। तो ये कर देगा वो मेमोरी को डिलीट। लेकिन अभी भी हमारा pointer वेरिएबल पॉइंट कर रहा होगा, जो आप बोलोगे डैंगलिंग pointer, ये हमारी जैसे डिलीट होती है वैल्यू फिर भी ये पॉइंट कर रहा होता है। तो इसे पॉइंट नहीं करवाने के लिए आप यहाँ लेते हो pointer इक्वल टू नल।
ठीक है, तो यह मेमोरी एड्रेस कंटेन नहीं करेगा। ठीक है, इसकी वैल्यू हो जाएगी नल, मतलब अब इसका यूज बाद में भी कहीं पे भी कर सकते हो। कहीं पे आपको फिर से इस तरह के लेने हैं चीज़ें तो फिर से आप मेमोरी एलोकेट करवा लो। तो इस तरह हम लोग रन टाइम पे मेमोरी को एलोकेट एंड डी एलोकेट करवा सकते हैं। तो ये हो जाता है आपका pointer and array and run time में मेमोरी को एलोकेट करवाना। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी होगी तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको थोड़ा मिल जाए। Thank you, happy learning.